अगर आप चाहते हैं कि बच्चे का confidence बढ़े, उसकी academic performance improve हो और उसके interpersonal skills develop हो, तो ये आपके लिए है। अगर बच्चे का पढ़ाई में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, उसके मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे हैं, तो क्या बच्चे की मेमोरी स्ट्रांग नहीं है? हाँ, अगर ऐसा है तो उसे गाने और मूवीज कैसे याद हो जाते हैं? क्योंकि कोई भी मेमोरी स्ट्रांग या वीक नहीं होती है। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम ही उसकी मेमोरी में ठीक से चीजों को रजिस्टर ना करवा पा रहे हों। बच्चे में इंटेलिजेंस तो है लेकिन confidence थोड़ा सा कम है। मैं Anurag Rishi, एक ट्रांसफॉर्मेशनल स्पीकर और एक कॉर्पोरेट ट्रेनर, एक Webinar में लाइव आपसे ऐसी बहुत सी प्रॉब्लम्स और उनके बहुत से सॉल्यूशंस के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं। हम सब बच्चे के आईक्यू के बारे में तो काफी सोचते हैं, लेकिन क्या लाइफ में हैप्पीनेस और सेटिस्फैक्शन के लिए सिर्फ इंटेलिजेंस सफिशिएंट होता है? आज की इस यूट्यूब और गूगल की जनरेशन में नॉलेज से ज्यादा जरूरी है Creativity, यानी चीजों को अलग तरीके से सोचना, और इसे ही कहते हैं Creativity कोशेंट। आज स्ट्रेस, डिप्रेशन, सुसाइड बहुत ज्यादा सुनने को मिल रहा है। वो इसलिए क्योंकि सक्सेस में कैसे हैप्पी रहना है ये तो हम सबको आता है, लेकिन एडवर्सिटीज को कैसे फेस करना है ये किसी ने भी हमें नहीं सिखाया है, और इसे ही कहते हैं एडवर्सिटी कोशेंट। तो इस Webinar में मैं आपसे बात करूंगा सीक्यू, एक्यू और confidence के बारे में और कैसे इन्हें बढ़ाया जा सकता है इस बारे में। और बच्चा अगर बात नहीं मानता, जैसे बहुत ज्यादा वीडियो गेम्स या टीवी देखता है और आपने भी काफी समझा लिया है लेकिन कोई फायदा नहीं हो रहा, तो यकीन मानिए ये Webinar आपको जरूर अटेंड करना चाहिए। इस फ्री Webinar को अटेंड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस पर क्लिक करके रजिस्टर कीजिए, क्योंकि स्लॉट्स हमारे पास बहुत ज्यादा लिमिटेड हैं। तो अभी के अभी रजिस्टर कीजिए और मिलते हैं इस Webinar में।